नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। और
जैसा कि आप जानते हैं कि एक गैजेट जो है बहुत वायरल हो रहा है और उस गैजेट के बारे में मैं आपको उसका प्रूफ दिखाऊंगा, लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि क्या वो गैजेट रियल है या फिर फेक है। और उस गैजेट में नेक्स्ट एग्जाम के बारे में बताया गया है, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्या वो रियल है या फिर फेक है और उसमें क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं और वो किस बैच से स्टार्ट होने वाला है और वो कितना इम्पोर्टेंट है आगे चल के आपको क्लिनिक में प्रैक्टिस करने के लिए। और मेनली ये NCISM का गैजेट के नाम से रिलीज़ किया गया है, जिसमें आयुर्वेदा, होम्योपैथी, यूनानी ये सब जो भी Ayush के डिपार्टमेंट है उसमें जो भी बच्चे अभी इंटर्नशिप कर रहे हैं या फिर आगे चल के इंटर्नशिप करेंगे उनको नेक्स्ट एग्जाम देना पड़ेगा। उसके बाद ही वो उनको लाइसेंस दिया जाएगा और वो आगे चल के प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो उसका प्रूफ दिखाने के लिए मैं आपको एक पीडीएफ और डॉक्यूमेंट दिखाना चाहता हूँ। उससे पहले आपसे एक विनती है कि अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं यहाँ पे Ayush और मेडिकल फील्ड से सभी चीज़ों को पोस्ट करता हूँ। तो देख ही सकते हैं आप यहाँ पे कि मैंने एक वेबसाइट से एक डॉक्यूमेंट डाउनलोड किया है, जिसका वेबसाइट का नाम है W W dot N C S dot O R G dot in. मतलब कि ये होम्योपैथी का ऑफिशियल वेबसाइट है, होम्योपैथी डिपार्टमेंट जो भी Ayush का है, national commission for homeopathy, homeopathy education board. और ये जो वेबसाइट है इसमें एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है जो 14 दिसंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था। इस चीज़ को आप ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि ये फेक है या फिर रियल है। तो इसको आपको लास्ट तक ज़रूर देखना चाहिए। और यहाँ पे देखेंगे अगर आप इसका सब्जेक्ट, इसका मेन सब्जेक्ट जो है वो है national commission for homeopathy, national examination in homeopathy regulation 2023, national exit test. ठीक है, नेशनल एग्जिट टेस्ट के लिए इन्होंने मतलब एक नोटिफिकेशन रिलीज किया था और इसमें लिखा हुआ है, इस लेटर में इन्होंने क्या लिखा है कि sir madam, with reference to the subject cited above, it is to inform that the gazette notification of National Commission for Homeopathy, that is National Examination in Homeopathy Regulation 2023 was published on 29 November 2023 on the e-Gazette. अभी देखिए मेन चीज़ मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ, ई गैजेट यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है और ये ऑफिशियल वेबसाइट में आपको मिल जाएगा होम्योपैथी का। ठीक है, और ई गैजेट का अगर आप देखेंगे वेबसाइट, अगर आप गूगल में सर्च करेंगे ई गैजेट डॉट कॉम, तो वहाँ पे अलग-अलग मिनिस्ट्री का गैजेट रिलीज किया जाता है। जैसे रेलवे मिनिस्ट्री है, फॉरेन मिनिस्ट्री है, हर मिनिस्ट्री का वहाँ पे गैजेट रिलीज किया जाता है। और उसी तरह अगर आप वहाँ पे सर्च कीजिएगा कि NCISM का गैजेट, NCISM का गैजेट, लेटेस्ट गैजेट अगर आप सर्च कीजिएगा तो वहाँ पे आपको वो गैजेट मिल जाएगा जो अभी बहुत ही ज़्यादा हर जगह रेगुलेट किया जा रहा है। तो वहाँ से ई गैजेट डॉट कॉम से ही वो गैजेट आया है NCISM का, अगर आप NCISM के वेबसाइट पे अगर आप जाके सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप ई गैजेट डॉट कॉम पे जाके सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो अभी ई गैजेट पे वो गैजेट रिलीज किया गया है। बाद में NCISM जैसे इन्होंने होम्योपैथी में जैसे, अ, वेबसाइट पे जैसे इन्होंने लिखा है, ठीक है, और नोटिफिकेशन में इन्होंने बताया है कि नेशनल एग्जिट टेस्ट के बारे में क्या-क्या होम्योपैथी में रेगुलेशन लाए जाएंगे, उसी तरह से NCISM का भी वेबसाइट पे रिलीज किया जाएगा। और जब किया जाएगा तो मैं आपको उसका अलग से एक वीडियो बना करके जल्दी पोस्ट करने का कोशिश करूंगा, तो आप वीडियो को लगातार ज़रूर देखते रहें। और इन्होंने साफ-साफ यहाँ पे लिखा है, देखिए, in the sub point, point number 13 of said regulation, जो रेगुलेशन कहती है उसके अनुसार practitioner who have already been registered or have completed internship before the notification of this regulation need not to appear for the national exit test. उनको और इन, इन्होंने यहाँ पे यह भी लिखा है कि in this regard it is further to clarify that student who have joined internship before the date of publication of the above regulation in the gazette, gazette में ये जो भी रेगुलेशन दिया गया है वो पब्लिश होने से पहले अगर जिन्होंने ज्वाइन किया है उनको need not to appear in the national exit test. However, it is mandatory for intern who have joined internship on after 29/11/2023 to appear in the national exit test. अभी इन्होंने तो एक तो बताया है कि ये जब, अ, रेगुलेशन रिलीज किया गया 14 दिसंबर 2023, उससे पहले इन्होंने जो गैजेट में ई गैजेट में जो रिलीज किया गया था 29 नवंबर को, 29 नवंबर को, अगर 29 नवंबर से पहले जिन्होंने इंटर्नशिप अपना पूरा किया है या फिर ज्वाइन किया है उनको नहीं देना पड़ेगा नेशनल एग्जिट टेस्ट, लेकिन 29 नवंबर के बाद जिन्होंने किया है उनको नेशनल एग्जिट टेस्ट देना पड़ेगा। ये होम्योपैथी के बारे में यहाँ पे इन्होंने पूरी तरह से डिक्लेयर कर दिया है। अभी जहाँ तक बात करते हैं बाकी Ayush डिपार्टमेंट जैसे कि हमारा आयुर्वेदा है, यूनानी है, सिद्धा है, उनके लिए क्या रेगुलेशन होंगे, तो आपने ई गैजेट तो ज़रूर देखा होगा, अगर नहीं देखे होंगे तो मैं आपको अभी इसी वीडियो में आगे दिखा देता हूँ क्या-क्या वहाँ पे उन्होंने बताया है। और यहाँ पे देखा, देखेंगे आप तो all state registration council are hereby inform to continue registering eligible candidate accordingly if they have completed और joined internship before 29 November 2023 and come to them for registration after completion of internship. Date and the other relevant detail for the first national exit shall be announced as per the regulation well in time. और इन्होंने लास्ट में thank you करके एंड किया है इसको, ठीक है। तो इसका अभी डेट और बाकी सभी डिटेल मतलब कि exam पैटर्न क्या होगा ये सभी नहीं दिया है होम्योपैथी के लिए, लेकिन बाद में ये देंगे। अब हम बात करते हैं क्या आयुर्वेद के लिए भी NCISM board और जो आयुर्वेद का जो बोर्ड है उसका वेबसाइट है उस पर आएगा, तो हाँ ये ज़रूर नोटिफिकेशन आएगा, जैसे कि इन्होंने नेशनल कमीशन फॉर होम्योपैथी के बारे में दिया है। जो भी गैजेट को मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूँ कि वो उस गैजेट में क्या-क्या है और किस बैच से जो है नेक्स्ट एग्जाम यानी कि नेशनल एग्जिट टेस्ट शुरू होने वाला है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भारत का राजपत्र यानी कि द गैजेट ऑफ इंडिया, ये जो पीडीएफ है ये आपको W W dot e gazette dot in या फिर ई गैजेट, ई गैजेट डॉट कॉम पे आपको ये उपलब्ध मिल जाएगा। बहुत सारे लोगों को ये डाउट भी रहता है कि ये गैजेट आखिर आया कहाँ से, इतना सर्कुलेट क्यों हो रहा है व्हाट्सएप में पीडीएफ के, पीडीएफ के फॉर्म में। तो उसका मैं आपको प्रूफ बता देना चाहता हूँ कि अगर आप ई गैजेट डॉट कॉम पे वो देखेंगे NCISM का जो भी बताया गया है, गैजेट रिलीज किया गया वो आपको वहाँ से मिल जाएगा। अभी यहाँ पे देखेंगे आप अगर, तो ये जो गैजेट ऑफ इंडिया है इसमें क्या-क्या बताया गया है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो। ये जो गैजेट है वो 20 दिसंबर 2023 को रिलीज़ किया गया। जैसा कि मैंने आपको नेक्स्ट, जो होम्योपैथिक का जैसा आपको मैंने अभी दिखाया है वेबसाइट पे कैसे बताया गया है, तो उसी को मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ कि जो ये गैजेट है इसके बारे में कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और किस बैच से शुरू होने वाला है और उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, उसके लिए एलिजिबल क्राइटेरिया क्या है और वो कितनी बार आप एग्ज़ाम को दे सकते हैं। अगर एक बार में अगर आप क्वालिफाई नहीं करते हैं तो उसको कितनी बार आप दे सकते हैं, उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नेशनल एग्जिट टेस्ट के नाम से यहाँ पे लिखा हुआ है कि भारतीय चिकित्सा पद्धति के आयुर्वेद, सिद्ध यूनानी और सोवा रिग्पा जैसे प्रत्येक शिक्षण का एक नेशनल एग्जिट टेस्ट आयोग द्वारा एक निर्दिष्ट प्राधिकारी के माध्यम में आयोजित किया जाएगा। मतलब कि ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। और सेकंड पॉइंट में इन्होंने लिखा है कि भारतीय चिकित्सा पद्धति के संबंधित विषय के चिकित्सा व्यवसाय के रूप में अभ्यास करने के लिए लाइसेंस देने और एक वर्ष के अनिवार्य निवासी सेवा इंटर्नशिप पूर्ण करने के बाद ही भारतीय चिकित्सा पद्धति के पंजीकृत चिकित्सा व्यवसाय के रूप में राज्य रजिस्टर या राष्ट्रीय रजिस्टर में नामांकन के लिए नेशनल एग्जिट टेस्ट आयोजित किया जाएगा। मतलब कि जो इंटर्नशिप है वो पूरा करने के बाद ही आपको लाइसेंस, मतलब कि ये एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल होंगे आप, और तभी आपको लाइसेंस दिया जाएगा, अन्यथा नहीं दिया जाएगा। और इन्होंने थर्ड पॉइंट में बताया कि यह परीक्षा आयुर्वेद, यूनानी, सिद्धा या फिर सोवा रिग्पा जैसी सो जैसी भी स्थिति हो, शिक्षण में एक चिकित्सक के रूप में नैदानिक योग्यता, चिकित्सा आचार की समझ और मेडिको कानूनी मामलों में निपटने की क्षमता का परीक्षण करने के लिए समस्या आधारित होगी। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो डेट है, मतलब कब कब एग्ज़ाम होगा उसके बारे में इन्होंने मेंशन किया है कि प्रत्येक वर्ष फरवरी और अगस्त माह में आयोजित किया जाएगा। और नेशनल एग्जिट टेस्ट में बैठने के लिए क्या-क्या नियम होगी, तो उसमें बैठने के लिए आपको एक साल का इंटर्नशिप अनिवार्य है। देखिए यहाँ पे लिखा है एक वर्ष की अनिवार्य इंटर्नशिप पूर्ण कर लिया गया है तभी आपको दिया जाएगा। या फिर अगर आपने न्यूनतम मतलब कि मिनिमम 270 दिन का अगर आपने अनिवार्य इंटर्नशिप पूरा कर लिया है तब आपको एलिजिबल किया जाएगा नेक्स्ट एग्जाम देने के लिए।
और नेशनल एग्जिट टेस्ट उत्तीर्ण किए बिना बैचलर ऑफ आयुर्वेदिक मेडिसिन या बैचलर ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन जो भी अलग-अलग सिस्टम्स है उसके बिना आपको उसका रजिस्ट्रेशन यानी कि आपका जो प्रैक्टिस करने का आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है वो भी नहीं दिया जाएगा और आपको लाइसेंस नहीं दिया जाएगा। हालांकि अगर आपने जो अपना बी एम एस या फिर बी एच एम एस या फिर बी यू एम एस कंप्लीट किया है वो आपको डिग्री दी जाएगी, लेकिन आपको लाइसेंस प्रैक्टिस करने के लिए नहीं मिलेगा। तो उस डिग्री के माध्यम से आप अलग-अलग चीज़ों में जा कर के नौकरी कर सकते हैं। आप चाहे तो ग्रेजुएशन का डिग्री के अनुसार आप अलग एग्ज़ाम भी दे सकते हैं, दूसरे एग्ज़ाम को भी दे सकते हैं, दूसरे जॉब में भी जा सकते हैं। लेकिन जहाँ-जहाँ आपको लाइसेंस की आवश्यकता है वहाँ पे आपको नेक्स्ट एग्ज़ाम दे करके लाइसेंस ले करके तभी आप वहाँ पे आप अपना नौकरी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने नौवें नंबर में बताया है कि जो उम्मीदवार नेशनल एग्जिट टेस्ट उत्तीर्ण नहीं कर सके उनकी स्नातक उपाधि के को अन्य सभी रोजगार के अवसरों और अन्य शैक्षिक कार्यक्रमों या पाठ्यक्रमों के लिए माना जाएगा। यहाँ चिकित्सा पंजीयन अनिवार्य नहीं है। मतलब कि जहाँ पे आपको लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, वही यहाँ पे लिखा है, देखिए चिकित्सा पंजीयन मतलब कि लाइसेंस। तो चिकित्सा पंजीयन जहाँ पे अनिवार्य नहीं है, जहाँ पे अगर आपको नहीं मांग रहा है लाइसेंस तो वहाँ पे आप नौकरी ले सकते हैं, वहाँ पे आप जॉब कर सकते हैं। लेकिन जहाँ जहाँ आपको लाइसेंस की आवश्यकता होगी, जैसे हॉस्पिटल में काम करना चाहते हैं या फिर अगर आप अपना आ, कोई क्लिनिक खोलना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको लाइसेंस की आवश्यकता होगी, क्योंकि आप प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो वहाँ पे नेक्स्ट एग्ज़ाम दे करके आप लाइसेंस ले करके तभी आप प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एग्ज़ाम का जो गैजेट अभी पब्लिश किया गया है वो हमारा जो आयुर्वेद या फिर यूनानी इनके जो अलग वेबसाइट है उस पर भी रिलीज किया जाएगा। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।